पूटने की हो रही है तो हमारा आज का दूसरा केस है एक एक्सिरन्ट का केस जहां पीडित था अंकित केसवानी नाम का एक नौजवान आदमी और इस एक्सिरन्ट ने एक नहीं बलकि कई रिष्टों पर सवालिया निशान लगाती है अप्सिरन्टल डेथ का केस है मुझे नहीं लगता है एक्सिरन्टल डेथ का केस है मने तुम ने इस ढीपा किश्वानी का स्टेटमन पढ़ा रहा शार पढ़ा ने दुनों हॉस्पिटल में अलग अलग स्टेटमन्त्स दीए तपस हॉस्पिटल से डॉक्टर कपिल रतनानी बोल रहा हूँ हाँ बोलिए हमारे यहां एक एक्सिडेंट केस आया है पेशेंट काफी क्रिटिकल है हमारे डॉक्टर्स उसे ओप्रेट कर रहे है सोचा आपको इंफॉर्म कर दो दीपा ने कहा वो घर पर फिसल कर गिरा था हाँ सर, स्टेट्मेंट में यह का है जैसे वो घर के अंदर आए वहीं फिसल कर गिर गे दरवाजा अपने खोला था? यह नहीं उनके पास अपनी चाबी थी उन्होंने उससे दरवाजा खोला मैं बेडरूम में थी तक्रीवन कितने बचे थे? दस ताड़े दस के आस पास अंके तुम आगे क्या? अंके? अंके? अलो? सूरज? क्या हो अधीबा? सूरज प्लीस तुम जल्दी आजाओ अंकेत फिसल के गिर गये के सर पे बहुत चोट आई है प्लीस तुम जल्दी आजाओ सर मैं तुरंट वहाँ पहुचा देखा अंकेत को बहुत चोट आई थी मैंने आटो बुलाए हम अंकेत को अपने एरिया के क्लिनिक लेगे सर डॉक्टर ने का बहुत गहरी चोट है एडमिट करना पड़ेगा मैं एक अम्बिलेंट ड्रेवा को जानता हूँ दोस्त है भाई फोन करो ना उसको जैसी हम लोग यहां तपस हॉस्पिटल में पहुचे है डॉक्टरस ने का ऑपरेशन करना पड़ेगा मामला बहुत सीरियस है डॉक्टर साब मेरे हस्बेंट कैसे है बहुत ही क्रिटिकल है अभी के लिए हमने ब्लीडिंग रोग दी है उनकी लेकिन सकल में बहुत डी फ्रेक्चर है और मेरी यही एडवाईस है कि आप उन्हें एंडियन मेमोरियल हास्पिटल में ले जाएए तो प्रिस हब आप हेल्प कीजिए ना हमारी अंकित को महाँ शिफ्ट कराने में ठीक है तीन दिन बाद 8 जून 2015 को वीपा केसवानी का पती अंकित केसवानी चल बसा यह माना जा रहा था कि घर में दाखिल होते ही फिसल कर गिरने से जो उसके सर पर चोट आई अंकित उसका शिकार हुआ और उसे बचाया नहीं जा सका अजीब बात है सर एक तरफ दीपा यह कहती है कि अंकित घर पे फिचला था और दुसी तरफ वो कहती है कि वो गोमती चौक के पास गिरा था या यह महस एक मिस्टेक है या कोई कवर अप पता नहीं क्यों माने मुझे ऐसा लग रहा है इस केस में अंकित केसवानी नहीं बल्कि किसी की नियत किसी की इंसानियत फिसली है जी हमें दीपा केसवानी से मिलना है फोपात करने के हालत में नहीं है सिर्फ एक स्टेट्मेंट लेना है ज्यादा तकलीव नहीं पहुंचेगी उने वहाँ वहाँ गे रहते हैं अंकित मैं रूम से बाहर आई और खून के सारे धब्बे आपने बड़ी बारी किसे मिटाए होंगे क्यों वो क्या है न मिसिस केस्वानी हम पुलीस वाले खून पर इतनी आसानी से नहीं फिसलते कदम रखने से पहले खून सूंग लेते हैं फिर चाहे वो एक बून्धी क्यों ना हो अभी मेरे पती की मौत हुई है इन ही हातों से इन हातों से खून के धंपे साफ किये मैंने सफाई तो बहुत हुई है इस घर में सारा थूर मिटा दिया और गोमती चौक में सारे धब्बे मिटा दिया कहाँ? डियन मेमोरील हॉस्पिल में दिये का स्टेट्मेंट पर आपनी तो कहा था आपके हस्बेंड अंकित केषवानी गोमती चौक में फिसल कर गिरे थे मेरे पती गोमती चौक में फिसल कर गिर गे उन्हें बहुत कहरी चोटा है एम एक एक सेगेंड का सवाल है विरार पुलिस ने केस दर्स कर लिया है एक सेगेंट का आप प्लीज उनको जल्दी सेडमिट कर लीजे मैं हमारे रेसिजेंट डॉक्टर ओनकॉल को इन्फॉर्म कर देती हूँ आप मुझे तपरस हॉस्पिटल के पेपर से दीजे प्लीज मैंने गोमती चौक का शायद हट बड़ा हट में कह दिया होगा पर अंकित यहीं गिरे थे शायद जल्दबाजी में मुझे निकल गया होगा जल्दबाजी जल्दबाजी किसी से भी हो सकती है खुद कोई देख लीजे आपके हस्पिटल की मौत डियन मेमोरियल हॉस्पिटल में हुई थी आपका घर यहां विरार में है अगर देखिए जल्दबाजी में आप उनकी बॉड़ी यहां लाना भूल गई वहां हॉस्पिटल के सामने उनका अंतिम संसकार कर डाला मैंने आपसे कहा ना सर कि मैं शौक में थी मुझे यकीनी नी हो रहा था कि मेरे पती मुझे छोड़ कर चले गए मारी शादी को आठ महीने भी नहीं हुए थे और उनके मरने के तीन घंटे के अंदर आपने उनका क्रिया करम कर डाला आप समझ नहीं रहे हैं सर अंकित की मम्मी यानि के मेरी सासुमा उनके डेथ 31 मई को हुई थी जिने मरे हुए दस दिन भी नहीं हुए थे अगर हम अंकित की बाड़ी को घर ले आते सू तक लग जाता समझे आप मैंने आपसे कहा था ना मेरी बेटी बात करने के हालत में नहीं है कम सोर है वो इतनी छोटी उमर में उससे अपना पती कोया है आप आप समझ नहीं रहे समझ रहे हैं हम सब समझ रहे हैं मैडम मिसिस दीपांकित के स्वानी जल्द बाजी यहट बड़ाहट में की गई कलती हो या जुर्म हो नतीजाई की होता है फुरसत में पच्चतावा सर मैं तो महांसे तभी जला गया था जब दीपा की मतर कविता अंटी और दीपा का भाई चेतन मां पहुँचे में सर सूरज कटा रहा डियन मेमोरिल हॉस्पिडल के रेसेप्शन पर दीपा ने ये कहा कि उसका पती अंकित गोमती चौक के पास गिरा था गोमती चौक? ऐसा कैसे हो सर तो मेरे सामने तो नही बोला हुसने कभी ऐसा सर अगर ऐसा कुछ बोला भी होगा तो मेरे कहल से मुझ से हड़बढाट में निकल गया होगा सबसे पहले उसने तुम्हे फोन किया जब उसका पती बेहोश हुआ? सर दीपा मेरी अच्छी दोस्त है और अंकित भी मेरा अच्छा दोस्त है और ये अच्छी दोस्ती शुरू कब से हुई कॉलेज यहीं विरार में सर हम कॉलेज में साथ पढ़ते थे तो फिर तुम दीपा को काफी करीब से जानते होंगे जी हां सर तो मुझे ये बताईए मिसर सूरज कटारा कि दीपा की ये जल्द बाजी में फैसला लेने की आदत पहले से है या पती को गुजरे हुए तीन घंटे नहीं हुए अंतिम संसकार भी कर डाला देखे सर दीपा आपको ये बत पहले भी बता चुकी है और मैं एक बार फिर से बताना चाहता हूँ सर अंकित की रिष्चेदारी में उसका कोई नहीं था सिर्फ उसकी मा के अलावा जो की 31 मही को गुजर गई थी हॉस्पिटल से बाड़ी घर ले जाते तो वही सूता कूता का चक्कर रहता इसलिए हॉस्पिटल के पास ही अंतिम संसकार करना पड़ा हमें पर सर आप सवाल तो ऐसे पूछ रहे है जैसे आप हम पर शक कर रहे हैं शक तो है मिस्टर कटार jug और सिर्फ शक नहीं अब हमें पूरा-पूरा यakीन हो रहा है कि इए केस में कोई आखिड़ेंट नहीं हुआ था आखिड़ेंट नहीं हुआ तो क्या हुआ सर तुम्हारे सर पर गरेगा कि मैंने ऐसा कब पोला ये पुलिस वाले मीना बस बात का बतंगड बना रहे हैं और कुछ नहीं सर हो सकता अंकित वाखी में घर पे फिसल के गिरा हो और स्टेसरों शॉक में दीपा ने गोमती चौक बोल दिया हूं होने को तो कुछ भी हो सकता है मने मगर कहां घर का ड्रॉइंग रूम कहां गोमती चौक हां सर अजीब तो है मगर बात सिर्फ इतनी नहीं है मने यह तीन घंटों के अंदर अंतिम संस्कार करना हमारे साथ बात करते वक्त वो वो गुसा वो चिड़ चिड़ाहट यह दोनों चीजे मेरे दिमाग पर दस्तक दे रही हैं बार बार दस्तक दे रही हैं कि यह सो कॉल्ड एक्सिडेंट यह हादसा हुआ ही नहीं है हां मुकेष बल्देओ पाजी वो बंदा अंकित तपक गया है हां सुना एक्सिडेंट केस दर जो गया तो फिर कोई टेंशन नहीं ठीक है लेकिन फिर भी मैं निकल ले रहा हूं अपने सेफटी के लिए अब आप देख ले ना क्या करना क्या नहीं ठीक निकल मुझे लगा था स्कल में फ्रेक्चर्स थे हैमरेज भी हुआ होगा मगर आपको क्या लगता ये इंजरी गिरने से नहीं किसी और वज़े से हुई हो इंस्पेक्टर इस बारे में मैं कुछ नहीं बता सकता हूँ आप क्यूंकि ये एक्सिनेट केस था इसलिए मैंने आपको है गया कि इंजरी फिसल कर गिरने से हुई है कि डॉक्टर पेशिंट को पहले तपास हो स्पिटल में लिके गए थी यह वहां की रिपोर्ट है इसकल में काफी फ्रेक्शिर है काफी कहला कंकेशन भी है इन दिन बादी हैमरेज की वज़े से पेशन की डेथ हुई डॉक्टर पटेल मुझे शख है कि इंजरी फिसल कर गिरने से नहीं हुई है जैसे की पेशन की बीवने बताया है मैं आपके शख को सही साबित कर सकता हूना गलत सर अबने दीपा सूरज दोनों के फोन रेकॉर्ज निकल वाओ और अंकेत के भी इनफेक्ट अंकेत के बारे में मैं हर छोटी सी छोटी डिटेल जानना चाहता हूं वो कॉन था क्या करता था सब कुछ सर अगर पोस्मॉटम हुआ होता तो हमारे पास ठोज सबूत होता कि एक्सिडेंट आए कुछ और पोस्मॉटम तो उन्होंने होने नहीं दिया मने है मौत के तीन घंटे बाद सीधा क्रिमेशन अब इस सारे मामले का पोस्मॉटम मुम करें ममी मैं मैंनेज कर लूगी मेरी देखबल वगरा की कोई ज़रूरत नहीं है तुम प्लीज लॉट जओ कैसे बाते करिये तू यहां के लिए रहके क्या करेगी कुछ दिन हमारे साथ रहे ले अच्छा लगेगा मैं कुछ दिन अकेले रहना चाहती हूँ एक बात बता तेरे और अंकित के बीच में सब कुछ सही तो था ना यही बाकी रह गया था कि मेरी अपनी माँ भी मुझ पेशक करे कि मैंने अपने पती को मार डाला कैसे बाते कर रही है तो पागल हो गई है मैंने तो बस यू ही पूछ लिया था तेरी फिकर हो रही थे न इसलिए सर अंकित केसवानी हमारी कंपनी में सेल्स में था हम लोग मोटर पंप्स के डीलर हैं सर आप अंकित और दीपा केसवानी को कितना जानते थे अच्छे से जानता हूं सर क्या अंदोने के बीच कभी कोई प्रॉब्लम थी प्यार था सर अंकित कभी भी ऑफिस से घर जाने के लिए इतना उतावला कभी नहीं रहता था उनके शादी को सिर्फ आठ मेने हुए थे और दीपा क्या वो खुछ रहती थी आंसर मतलब जब भी मैं उनसे मिला या कभी उनके घर गया या कभी वो मेरी खर आए हमेशा है बहुत खुछ लगती थी सर तुने बहुत हैपी थे थेंक्यू तुझे पता भी है क्या बोल रहा है तू और वो भी किसके बारे में तैंचेंठ, कि मुझे इसब कहने में बहुत अच्छा लग रहे है बड़ फिर भी मैं कहा हूँ जाहिर सी बात हैंए कि मैं जानता हूँ कि मैं किसके बारे में क्या आके रहा है दोस्त है ना तो इस इलिए बता हूँ ऑज है सर ने दीपा, अंकित, और सूरज, तीनों के फोन रिकॉर्ड शेक किये, लेकिन कुछ भी एटपटा नहीं मिल रहा है. मने, यह देखो, पांच जुन की रात को साड़े नौ बजे दीपा केस्वानी को एक फोन आया था, और उसके हिसाब से उसी रात को साड़े दस बजे उसका पती घर आकर पिसला था, यह साड़े नौ बजे वाला कॉन? हाँ सर, यह नंबर 244-56-758, वाशिका लेंड लाइन है. सर, पीचियो के मालिक से मेरी बात वी, एज यूजल सर, कॉल किसने के उसे याद नहीं? और दीपा केश्वानी का क्या कहना है? किसका कॉल था? सर, वो कह रही थी को रॉंग नंबर था? साढ़े नव बजे, पान जून को, शायद से कोई रॉंग नंबर रहा होगा? हाँ, यादा है, रॉंग नंबर ही था. शुरदीपा जी. आप लोग इंसान को मशीन समझते हो, क्या? उस रात मेरे पती बहुत बुरी तरह से जखमी हुए. तीन दिन के बाद उनकी डेथ हो गई. और आप चाहते हैं कि मैं कोई टुच्चा सा रॉंग नंबर याद रखू? मुझ तो ये समझ में नहीं आ रहा, कि मुझे हैरस क्यों किया जा रहा है? कुछ ज्यादा जल्दी ही चिड़ जाती हैं ये मिसेज, दीपा के स्वानी. कोई तो वज़े होगी इस चिड़डाट की? जी सर, सर, मैंने सूरज के फोन रिकॉर्ड भी चेक किये थे. दीपा ने 10 बज कर 35 मिनिट पर उसे फोन किया था. दीपा और सूरज ने खुद ही एका है. हलो, सूरज? क्या हो दीपा? सर, पता नहीं क्यों इन फोन रिकॉर्ड में और हमारी इंवेस्टिकेशन के एंगल में, मुझे कोई मतलब नहीं लग रहा है. और मुझे कुछ और ही मतलब लग रहा है माने. देखो मने, हम तुम्हारी फिलिंग्स के साथ चल सकते हैं और केस प्लोस कर सकते हैं. या फिर, मेरी फिलिंग्स के साथ चले हैं, तो शायद कुछ निकल सकता है. और नहीं भी निकला तो, हमने कुछ नया सीख लिया होगा? इंसानों इंवेस्टिगेशन दोनों के बारे में? बिल्गुल, सर. मने, इस सूरज का पूरा बैग्राउण निकल वाओ. वो और दीपा कॉलिज के दोस्ते हैं. और उस आटो रिख्षावाले को ट्रेस करो, जिसने सूरज दीपा की मदद की थी, अंकित केश्वानी को लोकल क्लिनिक तक पहुचा. सर. साब, सूरज काटारी की पूरी हिस्ट्री. कल तक आपके हाथेली में होगी साब. लेकिन यो आटो वाला? हाँ, वो आटो वाला. जो उस राद उने क्लिनिक में लेकर गया था. साब, अब बोले तो, विरार में कितने सारे आटो चलते हैं न? हाँ, तो तेरा दिमाग भी कौन सा किसी आटो से कम चलता है, गोविन. इसलिए काम तुझे दे रहा हूँ. अपने चने के जार पे चड़ाई दिया है, तो आपके हटेली में मूंगवले दोरे न रखूँगा. पुलिस दीपा केसवानी के पीछे हाथ धोकर पड़ गई. क्योंकि उनके शक की बुनियाद काफी मस्बूत थी. दो स्टेट्मेंट्स में अक्सिडेंट के अलग-अलग ठेकाने बताये गए. और लाश का क्रिया करम कुछ जादा ही जल्दबाजी में किया गया. लेकिन पुलिस के हाथ कोई ऐसा ठोस सुबूत नहीं लग रहा था जिसकी वज़ा से उनका शक यकीन में बदल जाता. लेकिन जैसे जैसे इन्वेस्टिकेशन आगे बढ़ती जा रही थी, वैसे वैसे पीछे हुए किस्से और वारदातों की कडियां एक दूसरे के साथ जुड़ना शुरू हो गई थी. हमारा शक गहरा होता जा रहा है सूरज के अंकित के इसवानी को गिर कर चोटनी आई, बलकि कातिलाना वार किया गया उस पर. और हमें लगता है कि ये वार तुमने किया. नई सर, ये बास सच नहीं है. मैंने अंकित पर कोई वार नहीं किया. ठीक है, करवाया किसी से. तुमने और दीपा ने मिलकर सुपारी दी किसी को. आखिर साजिश का है, बता हो मैं. सर, कोई साजिश नहीं है. जो मैंने आपसे पहले का था, वही बात है. सर, दीपा मेरी एक अच्छी दोस्त है, तो उसने मुझे फोन किया. उसने बताया कि अंकित घर में फिसलकर गिर गिया है, उसको बहुत चोट लगी है, उसके सिर से खोन निकल रहा है. तो प्लीज जल्दी आजाओ, तुमने चला गया, सर. यही सच है, सर. कॉलिज की फ्रेंशिप है तुम दोने की. यह बात मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ, सर. मगर यह नहीं बता है कि तुम दोनों सिर्फ दोस्त नहीं थे. अच्छा खासा अफेर था तो बारा. तुम दीपा के साथ शादी करना चाहते है, ना? रिक्सा बाले पे स्पोट लगाया हुआ है, साब. जल्दी आएगा वो अपने रडार में. लेकिन सुरज कटार है अपने रडार में फच चुका है, साब. और आपके लिए खुश्कबरी भी है. हाँ तो बता ना? साब वो कंप्यूटर का प्रोग्राम विग्राम होता है, उसका सेल्स में नहीं है, सुरज कटार. ये दीपा और सुरज का अफेर क्यों टूटा था? और सुरज की शादी क्यों टूटी थी? अब साब मोटा मोटा जो पता चला वो आपके सामने ताजा ताजा पेश कर दिया. तुन्हें वाके में बहुत बड़ी खुश ख़बरी थी है, Govind. आगे के स्टोरी के सुरज ही सुनाएगा में. दीपा और तुम girlfriend boyfriend थे, फिर तुम्हारी शादी हो गई, वो शादी तूट गई, फिर दीपा की शादी अंकित से हुई, अब अंकित इस दुनिया में है ही नहीं, तुम दोनों फिर से single, एक दूसरे के लिए. क्यों? सर में दीपा से प्यार करता था, शादी गरना चाहता था उससे, लेकिन उस रिष्टे को मैंने तोड़ दिया था, किसी और से शादी कर ली थी, फिर हमारा डाइवोर्स हो गया, डाइवोर्स होने के बाद में दीपा से फिर से मिला, कंचन, तुम्हारी एक्स वाइफ, तक हात नहीं उठाया था उस पर, हाँ जगड़े जरूर होते थे हमारे पीच, जगड़े क्यों होते थे, मेरी मा सर, मेरी मा ही मेरे लिए सब कुछ है, लेकिन वो मेरी मा के साथ बदसलुकी करती थी सर, इसलिए हम दोनों ने घर छोड़ दिया था, मा और पापा की बीच में मैं डाइवोर्स हो चुका था, तो बड़े भाईया पवन पापा के साथ रहते थे और मैं मा के साथ, सर, कंचन ने हर वक्त मेरी मा की इंसल्ट की है, उसके बावजूद भी गुस्से में आकर भी मैंने कभी उस पर हात नहीं उठा, इस अब उसने केस वेस दर्स किया है न, इस सिर्फ मुझे तकलीव देने के लिया, और कुछ नहीं, कंचन से अलग होने के तुरंत बाद, तुम दीपा से दुबारा मिले, हाँ सर, मैं और मा मीरा रोड रहते थे, डाइवोर्स होने के बाद, विरार में मेरी नौकरी लग गई थी, तो मुझे विरार शिफ्ट होन रास्ते का कांटा बन गया वो, और उस रास्ते के कांटे को निकालने का ये मर्डर सबसे आसान तरीका लगा तुम दोनों को क्यों, सर आप बिल्कुल गलर ट्रैक पे जा रहे हैं, तो सरी ट्रैक बताओ मुझे, मैं दीपा से कभी शादी नहीं करता, तभी तो मैंने उस से हलो, हाँ दीपा, आप बोलो ना, हाँ ओके, बाबाए, कौन है ये दीपा, फ्रेंट, गल्फ्रेंड यभी है, फेख तो नहीं रहना तु, क्यों बहुत गल्फ्रेंड उनना गुनाया है क्या, नहीं नहीं, बिल्कुल नहीं, यही तो उमर है, ताइम पास की, ताइम पास नहीं है भईया, दो साल होगा हम लोगो के अफ़ेर को, इन फैक्ट, उसके कॉलिज खायतम होने के बाद हम लोग, शादी का सोच रहे है, तेरा दिमाग तो खराम नहीं हो गया ना, क्यों भईया, क्या हो गया, तो जानता है इस लड़की को, हा 444-89-8767, अब पूछ मुझे मैं कैसे जानता हूँ, कैसे जानते हैं, अभी तक तो नहीं जानता हूँ, लेकिन अगर जानना चाहूँ ना, तो वो खुच सामने से आजाएगी, सिव एक फोन करने पे, कैसे बखवास करें भईया, आप, बखवास नहीं कर रहा हूँ, देख मेरा नाम पवन है, और आपका नंबर मुझे हरिश ने दिया था, ओ, हाई पवन, हाई दीपा, क्या मिल सकते हैं, मुझे, वो, मेरा मतलब है, यूनो, हाँ, हाँ, मैं समझ गई, बताओ, कहा मिलना है, आज रात कैसा रहेगा, ठीक है, जगह है न तुमारे पास, हाँ, जग ठीक है, हाँ, हाँ, हरीश ने सब बताया ना, मेरा रेट और कितना एडवांस, और बाकी सब भी, हाँ, बिलकुल, तब ही तो मैंने आपको कॉल किया, देख भाई, यह तेरी लाइफ है, लेकिन अगर मुझे पता है कि लड़की तेरे लायक नहीं है, तो लाल जंडी दिखाना मेरा फर्ज है, बाकी तू देख ले, सूरज, माइन मत करना, लेकिन अभी मुझे जाना पड़ेगा, छे बजे एक अर्जिंट काम है, ऐसी कॉनसी अर्जिंट मीटिंग आगी दिपा, कुछ नहीं, मा को डॉक्टर के पास लेके जाना है, छे पांच हो गए, मैं निकलती, बैठो दिपा, वो फोन नहीं करेगा, क्या, कौन फोन नहीं करेगा, सूरज, छोड़ो इस सब बाते, बैठो ना मुझे तुमसे कुछ जरोरी बात करनी, तीपा, मुझे नहीं लगता कि हमारे रिलेशन्शिप का कोई फ्यूचर है, आज अचाना कैसी बात, तीपा, मुझे नहीं लगता कि हमारे क्यों गुमारे हो, सिंपल बात है तो सिंपल तरीके से बताओ ना, एक शफ्द में बोलू, पवण, तुम्हें कैसे पता, क्योंकि उस वक्त पवण ने मेरे सामने, फोन स्पीकर में लगा के तुमसे बात की थी दीपा, तुम्हारे साथ डील फिक्स हुई थी उसकी, यह न में सोच रहा हूँ, जो कि अब तो पॉसिबल नहीं है, मुझे गुसे से आदा दुख हो रहा था, दीपा बहुत अच्छी लड़की है सर, बस उसने अपनी जिंदेगी ऐसे जीने की सोची, रॉस्टिट्यूशन में थी दीपा, सर मैं इस शब्त का इस्तमाल नहीं कर सकता उसके लिए, मैं बस किये कहूंगा कि वो शायद एक आदमी के साथ जुड़कर खुछ रहने वाली लड़की नहीं है, अंकित से तो जुड़ गई, उसे पता था, मुझे नहीं पता सर, मैं बस इतना जानता हूँ, जब मैं दीपा से दोबारा मिला तो उसकी शादी हो चु तो मैं बहुत गुडगल हो गई हूँ तुम्हें क्या लगता है सूरज, दीपा ने अंकित को मार डाला? नहीं सर, मुझे ऐसा नहीं लगता, वो बेशक अलग मिजाद और अलग तरह से जीने वाली लड़की है, वो अपने में खुश रहती है, लेकिन वो किसी को इस तरह का नुकसान नहीं पहुचा सकती हो सकता है अंकित को दीपा के अती आ्तित के बारे में पता चल गया हो, दोनों की बीच में जगडा हुआ हो और गल्ती से दीपा के हातों अंकित का मुर्डर हो गया मुझे चांस कम लग रहा सार, पिर भी मैं ये बात दावे से नहीं कह सकता पता है मने मुझे क्या लगता है इस सूरज और दीपा के बीच में अफैर चल रहा था अंकित को इसके बारे में पता चला उसने दोनों को धंकाया होगा या भी रोसकता है अंकित को दीपा के पुराने किसी अफैर के बारे में पता चला या फिर सुरज के अलावा उसने उसे किसी और के साथ पकड़ लिए हो पॉसिबल मगर बात ये है कि अंकित ने दीपा को रंगे हाथ पकड़ा होगा तो उनों के बीच में गर्मा गर्मी होगी और इस गर्मा गर्मी में दीपा ने शायद उसे ठका दिया या फिर बार करने की कोशिश की जान लेने का एरादा नहीं हुआ होगा जान तो गई इसलिए मढ़र केसमत है हो सकता है सर लेकिन अभी तक हमारे आतों में को थोष सबूत नही है इस वक्त नहीं है मगर इसका मतलब ये नहीं के सबूत है ही नहीं मने सबूत है, सबूत है, इसी माहौल में किसी परदे के पीछे ये सबूत हमारा इंदजार कर रहा है, जो सारे जूट को पे नकाब करेगा, मने, उस आटो ड्राइवर के बारे में कुछ पता चला, अभी तक तो नहीं सर, लेकिन विरार के सारे आटो ड्राइवर्स की स्कैनिंग चल रही है, सच बोलना चाहिए था, यह मतलब है तुम्हारा, दीपा, पूलिस ने जूट तो पकड़ी लिया है, ना जूट पकड़ा जाता, ना हम पकड़े जाते, ऐसा सब कुछ होता ही नि, अगर तुमने वो चौक वाली बात पे इतना जोर नहीं दिया होता तो, देख क्योंकि उस वक्त तुम और अंकित घर पे अके लिए थे, सारा श्रक तुम पे जाएगा, उन्होंने उस एक स्टेट्मेंट की बाल की खाल निकाल दी, फसा दिया हमें, दीपा, जितना अटेंशन में तुम्ती उत्रा ही मैं भी था, लेकिन ये सब तुम्हें तुम्हारे तपस हॉस्पिटल में क्यों नहीं याद आई, मुझे क्या मालूम था कि तुम आजा के ये बोल दोगी कि ये सब घर पर ही हुआ, देखो सूरज, जो हो गया सो हो गया, अब प्लीज अपने मूँ से ऐसी कोई बात मत निकालना या ऐसा कुछ मत करना, जिससे बात और बिग साथे नो बच गए, मेरे सीरियल का टाइम होगया, मैं जा रही हो अंदर, दीपा भी ना, टीव एडिक्ट, तुम भीति उसके फेवरेट सीरियल भी मालूम होगी नहीं, काफी पुरानी दोस्ती है तुम दोनों की, हाँ दोस्ती है, लेकि उसके टीवी सीरियल फेवरेट क तुम दोनों की दोस्ती किसी सीरियल की कहा गान इसे कम नहीं होगी, नहीं? कैसे? मतलब दोस्त प्रेमी बनता है, फिर तुमारा ब्रेक अब होता है, बाद में तुमारे शादी होती है लेकिन उसके बाद तुमारा डिवोर्स होता है और जब तुम लाटते हो तो देखते हो कि दीपा की शादी अल्रेडी हो चुकी है फिर तुम बहुत अच्छे दोस्त बनते हो और फिर और फिर कुछ नहीं अंकित हम लोग सिर्फ दोस्त बनते हैं सिर्फ दोस्त देखो अंकित जो पीद गया वो कल था और बीता हुआ हमेशा दफना आ जाता है इस वक्त दीपा के दिल में अगर कुछ जिन्दा है तो वो तुम्हारे लिए प्यार है और कुछ नहीं है हर दिल के चार खाने होते हैं और तुम्हारी खास दोज दीपा का दिल चार अलग-अलग लोगों के लिए धरकता है कम से कम चार इसलिए तुम्हें ब्रेक अप किया ना तुम्हें दीपा की असलियत पता चली पता चला कि वो एक आदमी के साथ खुशने रह सकते और तुम्हें रिष्टा तोड़ दिया सुरज मैं यह सब बात जानता हूं लेकिन इस सब के बावजुद मैं उससे बहुत प्यार करता हूं लेकिन तु यह सब जानकर उससे प्यार नहीं कर सका तेरा प्यार शायद मेरे प्यार से ज्यादा गह रहा है और तेरा दिल भी मुझसे बढ़ा है उतना भी बड़ा नहीं है मेरे दोस्त कई बार दिल की बाद जुमा पर दम तोड़ती है जी करता है उसे सब बोल दू तू जो कर रही है वो सही नहीं गलत है तर्द होता है यार मैं इंसान हूं पथर नहीं तुझे पता भी है क्या बोल रहा है तू और वो भी किसके बारे में तो तुझे क्या लगता है कि मुझे सब कहने में बहुत अच्छा लग रहा है लेकिन तुझे कब से मालूब है देख यार तेरी शादी के वक्त मैंने फर्स टाइम दीपा को देखा था तब मैं यस सब कुछ कही नहीं पाया यार मतलब तू तेरी शादी से कुछ ही दिनों पहले मैं तेरी तेरी बीवी के साथ गया था एक होटेल रो में लेकिन मुझे लगा कि वो उसका अतीत है यार शायद वो बदल गई होगी शादी के बाद अपनी एक ने जिन्दगी शुरू करने वाली है लेकिन लेकिन क्या लेकिन वो नहीं बदलिये यार अंकित बीपा आज भी होटेल रूम्स में जाती है और घंटों के हिसाब से चार्ज करते है बस जब मेरा कलीग आजय कोली मुझे सब बता रहा था तब मैं कुछ ज्यादा शौक ने हुआ क्यूंकि कुछ और लोगों से भी मुझे इस बात सुनने में आई थी अच्छा दीपा जानती है कि तुम उसके बारे में सब जानते हो देखो मैं नहीं चाहता कि वो कभी जाने कि ये बात मुझे मालूम है प्यार करता हूं यार उससे अजसे ज्यादा प्यार लेकिन अगर ये बात खुल गई ना तो उसकी इद्जद उचलेगी और मैंने चाहता कि वो मेरे सामने जलील हो मैंने तुम्हारे साथ ये बात छेड़ी क्योंकि मुझे पता है तुम दोनों की काफी पुरानी दोस्ती है और प्यार भी था कभी हम दोनों की बीच में सिर्फ दोस्ती थी और दोस्ती है ये बात में तुससे पहले भी कह चुकों यार दोस्ती से बड़ा कोई रिष्टा नहीं है सुरज बड़ी ताकत है दोस्ती इसलिए क्या तुम मुझे पर एक महरबानी कर सकते हो तो जो बोलेगा वो करोगा बस जैसे भी हो तुम दीपा को इस लट से छुड़वा पस उसे टीवी का नहीं मर्दों का एडिक्शन है और सिर्फ तुम ही उसे इस एडिक्शन से दूर करवा सकते हो जिंदगियों में भुचाल आ गया था अंकित, सूरज और दीपा तीनों के पैरों तले जमीन खिसक रही थी अतीत का दर्दना का अंधेरा वर्तमान का करवा सच और आने वाले दिनों की धुंदली संभावना है इन तीनों मजदारों के बीच एक ही नाव में सवार ये तीन मुसाफिर एक दूसरे से आँख नहीं मिला रहे थे सच से कत्रा रहे थे क्या इन तीनों की कश्मकश के बीच कोई एक्सेरेंट हुआ था? क्या एक ऐसा एक्सेरेंट हुआ था जिसे पुलिस अब मर्डर मान कर चल रही थी? आखिरकार इस केस की हकीकत पर इन्वेस्टिगेशन ने कील ठोकी थी. अब क्यों आया हैं आप यहां? वक्त आगया है, पर्दा गिराने का. आप लोग इतने जालिम क्यों हैं? किसी इंसान को शांती से शोक तक मनाने नहीं देते. मैंने अपना पती खोया है. खोना क्या होता है जानते हैं आप? जानते हम, खोना जानते हैं, पाना जानते हैं. और किसी को जान बूज कर दूर भीजना भी जानते हैं इतनी दूर कि वो वापस लोटकर आहीं न पाए देखें मिसेश केसवानी जब एक जुर्म होता है न तो मुझरिम के जो करीबी होते हैं वो एक जुट छिपाने के लिए लाग जुट बोलने को तयार होते हैं और बोल भी देते हैं मगर अजनभियों पे दोस्ती का ऐसा कोई बोजनी होता वो हमेशा सच बोलते हैं सर जी वो कॉलेज में होता है न पढ़ाई के बाद और पढ़ाई प्यच्डी वेच्डी अपनी तो विरार में आटो रिक्षाबालों पर प्यच्डी हो गई पास हुआ? फर्स्ट क्लास फर्स्ट आटो वाले के यूनियन उसका डा आटो वाले के चॉलें सब छान मारा तब जाकर आपका आदमियात लगा है नाम है कैलाश पाटेल कहां मिले गई? कहीं ढूनने के जरुरत नहीं है सर जी आपके लिए लेकर आया हूँ यहीं मेरे बगल में खड़ाए मुझे वो मेरे बगल में चीगे ने अथाने में अभी के अभी पांच जून की रात को तुम अपनी आटो में एक घायल आदमी को पुछ कर क्लिनिक ले गए थे हाँ साब एक मैडम थी और उसके साथ दूसरा वो साब था और एक आदमी भी होस पड़ा था साब वो मैडम जो थी उस घायल आदमी की पतनी थी उसका कहना है कि उसका पती घर पर फिसल कर गिर गया उसके सर पर चोट आई वो मर गया हमारा सोचना है वो जून को रहा है यह मर्डर केस है साब भच्चे की कसम खा के कह रहे है साब मेरा इसमे कुछ नहीं था साब मैंने तो उस आदमी को बस डॉक्टर के बाद छोड़ाता साब मदद कीती साब वो जो मैडम थी और उनका दोस्त था उन दोनों के बीच में बातें क्या हो रही थी वो बात नहीं आपस में जबरदस जगड़ा कर रहते साब किस बात पर ये तो नहीं मालुम साब लेकिन वो मैडम मतलब सटक देती उसकी उस आदमी पर जगड़े का बुद्ध तो समझ में नहीं आया साब लेकिन ये बात साफ है कि उस घर में कुछ तो लफड़ा साब उस रिक्षे वाले का ना तो कोई स्वार्थ है ना फाइदा ना मतलब इसलिए उसके जूट बोलने का जीरो चांस है मिस्स दीपा किस्वानी ये सब किया कराया आपका है और ये सारा अरेंजमेंट आप ही के घर हुआ था उस आटो वाले ने कुछ कह दिया और आपने मान लिया किस अरेंजमेंट की बात कर रहा है उस अरेंजमेंट का नाम है बल्देव अहुजा ताज्यूब हो रहा है ना आपको इतना बड़ा राज हमें कैसे पता चल गया मगर ये भी एक राज है जो मुझरिम को जेल जाकर समझ में आता है जी हाँ मैडम जेल आपका इंतजार कर रहा है वहाँ आपको सब कुछ समझ में आजाए आएए मिस्स केसवानी बैठिये वैसे मिस्टर बल्देव अहुजा हमारे दूसरे महमान खाने में अच्छी खासी खातेदारी की जा रही है बैठिये एक राज की बात खुनूं आप दोनों से वैसे इस केस की सारी कडियां हमने तकरीबान पहले ही जोड़ ले थी मसे एक कड़ी बाकी थी आपकी फ़ड़ा मुश्किल बढ़ रहा था क्योंकि आप शुरुआत से ही अबला होने की आक्टिंग कर रही थी मासूम बनने के दावे कर रही थी मगर सच यह है मिसिस केसवानी कि हमने आपके हर दावे पर गिरे परदे को ना सिर्फ उठाया है बलकि उसके चिथड़ उड़ा दिये सूरज के कुबूल नामे के बल्बूते पर पुलिसिस केस के छुपे हुए खिलाडी बल्देव अहूजा तक पहुँच गई थी आखिर में दीपा केसवानी को भी घेर लिया गया और सच सामने आया अंकित केसवानी की मौत एक एक्सेलेंट होने के बावजूद भी एक कतल था एक अटायक हुआ था एक साजिश हुई थी बल्दे रात को दूज बाला बैग दर्वाजे पर लटकाना मत भूलियेगा तुम सुभा से तीन बार बोल चुकी हो मैं चाहों दिना तो भी नहीं भूला पाऊँगा तू तो बाल करें फ्रिज में रखना ओ यार पम्मी तुम दस दिन के लिए अपनी मम्मी के यहां पर जा रही हो और लेक्चर मेरे को ऐसे दे रही हो जैसे पता नी बॉटर पर को जंग लडने जा रही हो माई है के जांगे मेरे को भूल वल जा रहा हूं बूल जाते हो तो भून पिनी करते हुँ आश तो तेरी है भाई बजम्मी हाँ मेरी भी आश है वैसे यह बढता हर भावी कहाए है और भई दस दिन के लिए माई के घई हूए है भाई मैं तो यह दस दिन पूरे मेज़े करने वाला हूँ अब वो तो तेरा फोन आया था तभी पता लग गया था मुझे अच्छ यार भाई एक काव है कोई है क्या आइटम क्या भूल रहा है भे समझा कर यार कोई कोई अच्छी सी कॉल गर्ल, स्कॉर टाइप यार देख मेर को कोई होटल वोटल में तो जाना नहीं है तो कोई दिला दे ना यार मतलब जो घर पे आगे तेरे भाई को फाइस्टा टीटमेंट दे दे बल्देव तुने मुझे समझ के क्या रखा हुआ है मेरा वो मतलब थोड़े था मेरे भाई मैं ये कह रहा हूँ कि तुने कभी अपने घर पे बुलवाया होगा या तेरे किसी फ्रेंड ने तो कोई तो कंटक्ट नंबर शंबर होगा ना यार कितनी अजीब बात है ना तुमारा पती अंकित तुम्हारे बेस्ट्रेंड सूरट से रिक्वेस्स करता है मैं अपने बीवी से भ़ात प्यार करता हूँ उससे समझाओ जड़ा उगेर मर्दों के साथ न जाए और तुमारा बेस्ट्रेंड सूरट क्या करता है अंकित की मदद करने के बजाए, उँ तुम्हारी मदद करता है ना एक कस्टमर्स ढूंडने के लिए, मतलब भरोसा, इंसानियत, जुबान, इन सब चीजों की कोई एमयत ही मेरी दुनिया में क्यों सूरज? ए दीपा, बल्देव मेरा दोस्त है यार, स्पेशल फ्रेंड ना लेकिन तुम्हारे स्पेशल फ्रेंड के लिए कोई स्पेशल डिस्काउंट नहीं होगा सूरज उसको बता देना, फुल कैश, एडबांस में पैसी की टेंशन मतले, एक तम मालदार पाटी है एक्चुली उसकी वाइफ गई हुए एक उस दिन के लिए घर से बाहर तो बल्देव साब थोड़ी सी आइश करना चाहते है ठीक है, तो उसका नंबर मुझे स्पेशल फ्रेंड को कब और कितनी मस्ती मालनी अज रात फ्री हूँ, लेकिन पूरा एडवांस रहेगा सूरज ने बताया तो होगा ना अज रात मेरे को खुश कर दे, तिरको दस दिन का एडवांस आज ही दे दूँगा ओके बेबी अंकेट, मैं आज रात को अपनी फ्रेंड के या जा रही है अच्छली उसकी थोड़ी क्राइसस चल रही है सुबह साथ साथे सत्पिछ तक आ जाओंगी, ओके? अज रही है, मतलब? नहीं यार, कोई इशू होगा वैसे बात प्रोफेशनल लड़की हो काय की प्रोफेशनल बे, साड़े नो बजे आने वाली थी, साड़े ग्यारा बजने वाले अरे यार मैं ड्रिंक पे ड्रिंक पिये जा रहा हूँ और मैडम ने फोन स्वीच आफ करके रखा हुआ है देख यार बल्देव, अब मैं कुछ नहीं कर सकता मैंने तुम लोग को मिलवाया तुम लोग की बात हुई अब तुम लोग के बीच में जो कुछ भी है अब बुखार कम हो रहा है लेकिन अभी भी बॉड़ी पेन भोगात है तीन पेन के लज ले चुकियो तुम आज रात आराम करो ना आज कहीं मच जाओ मैं अब यही सोच रही थी अब अब यही सोच रही थी हलो दीपा क्या पकवास आई है सौरी बिलदेव लेकिन मेरी तबियत बहुत खाराब है मैं उठे नहीं पा रही हूँ अरे एक फोन तक नहीं के तुमने मैं दो दिन से वेट किये जा रहा हूँ तो क्या करो ऐसे आऊ क्या एंजॉय करो के तुम मैं कल तक ठीक हो जाओंगे फिर आती हूँ अरे यार अरे तेरे को भी आजी खराब होना था नहीं चलते हैं अराम शिकाव तुम मत उटो मैं देखता हूँ नहीं तुम खाओ खाओ खाने मत छोड़ो मैं देखता हूँ रेंता है तुम हनुए लाजने के प्रॅभव को थोंच जगी उसके साथ उसको छोड़के अभी के अभी के अभी मेरे घर पेयाँ जितने पैसे दो दे रहाइन उसे कही它्रा और मैं दो हुआ दू है एक और बार तुमने बत्तमीजी से बात की ना? ओके, ओके, सॉरी डार्लेंग, प्लीज मान जाओ, आजाओ, टेक्सी भेजू? तुम्हें एक बार सुनाई नहीं दिया, मैंने कहा मेरी तब्यत ठीक नहीं है, मैं नहीं आ सकती, नहीं का मतलब नहीं आजा, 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 एड्रेस है या, SMS करूँ? कौन है बे? अरे मैं जो भी हूँ, तू पहले बता, तू कौन है, बड़ा उठवाएगा नहीं, चल बोल कहा मिलना है, सामने आ, चल उकात मेर है तू, अपने बाप से बात कर रहे है तू अरे सामने तो आ, जो भी है तू, और तू, अपनी आउकात मेरे, सुन, सुन, अगर दाथ तोड़के हाथ मेने दिया ना, तो मेरा नाम भी आंकित ने ओ, अंकित फंकित जो भी तेरा नाम है, हसा मत मुझे, और चुप करके दीपा से बात करवा ए, सुन, अगर दोबारा यहाँ पे फोन किया ना, तो ढून कर वही गाड़ दूगा जिन्दा, कोई कुटा भी नहीं सूगेगा तेरी कबर अबे तुझे प्यार से बोल रहा हूँ, चुप चप फोन दीपा को दे दे, अब अंकिल को सच में गुसा आ रहा है हाँ, मुझे मालू में गुसे को कहा गुसेड़ना है, अरे सामने तो आजा, गुसा तो दूर रोना तक नहीं आएगा, कुछ अंदर नहीं जाएगा और कुछ बाहर भी नहीं आएगा, चला हट मैंनी जानती कौन था पर उसको मालू मैं अब मैं कौन हूँ, चलो डीनर कटम करते हैं अबे, क्या हो गया बल्देव? अड्रेस दे सालिका, अड्रेस दे अरे भाई बल्देव थोड़ा शान्त रहे यार जब उसने बोला है कि वो बिमार है तो बिमारी होगी ना तू उसके दल्ले की तरह बात क्यों कर रहा है बेश देख मेरी हट गई है, मुझे उसका अड्रेस चाहिए तू मुझे पागल समझ रहा है तू इतना गुस्से में है और मैं तुझे उसका अड्रेस दे दूँ तू अड्रेस मत दे उसका मेरे पास तेरा अड्रेस है, मेरे साथ मेरे एक आदमी है हम तेरे पास आएंगे तेरी साले हड़ी तोड़ेंगे तेरे को फोड़ देंगे उसके बाद मेरे तु एड्रेस तो क्या तु उसके घर छोड़ के आएगा मेरे को साले अपने दोस्को दमकी दे रहा भे तुझे पता है जब मेरी सटक जाती मैं कुछ नहीं देखता तेरे को पता है ना पहले भी मैं दो हाफ मदडर के लिए अंदर जा चुका हां जानता हूँ तो फिर क्या चाता है तेरे हाफ मदक कर लिए अंदर चला हूँ मैं एड्रेस दे रहा है या मैं तेरे घर पे लेने आऊंग। क्रॉड लिया स्वीट की नीचे चल विरार निकाल एक काम करना है उल्टू पता निए आफ या क्वार्टर तो पक्काया सल आपने पैर पे नीचलना जे निकाल हलो दीपा तेरा बल्देव से कुछ अगड़ा हुआ क्या सूरज वह तुम्हारा दोस ना एक्तम घटिया है थर्ट क्ला सडक चाप उसको समझ में नहीं याता कि मेरी तब्यत खराब है मैं नहीं आ सकती फोन पर फोन किये जा रहे है दीपा उसने मुझे धंका करना तेरा तुम्हे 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 तुम हैंडल कर दे कौन है तू तू ही था ना भे जो फॉन पे थरे मिंदर बन रहा था मुझे सामने आने के लिए बोला था ना ले तरह बाप तरह सामने कड़ा बल्दे फ्लीस बहुल बहुल बल्दे पाजी यह तो फुल्टू हो गए चलो निकलते हैं यहांसे चलो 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 निकल चतर प्रसेंट सच हमें सूरज ने बताया बाकी बल्दे वहुजाने तो मिसिस दीपांकित केषवानी सच यही है अटैक हुआ मुर्डर हुआ और आपने हमसे सब कुछ छुपाया मैं नहीं चाहती थी कि पूरी दुनिया को पता चले कि मैं क्या करती हूँ आप जो करती हैं उसने आपकी पधी की जिंदगी छीन ली मैंने अंकित की जान बचाने की कोशिश की थी मुझे नहीं पता था यह सब हो जाएगा जब हम कुछ गलत करते हैं हम कई चीजों के बारे में नहीं सोचते हैं मगर वह होती जरूर है अब देखो तुमने सोचा भी नहीं होगा कि जब से तुम्हारी शादी हुई है अंकित को यह पता था कि तुम प्रोस्टिटूशन में इंवाल्ट हो यकीन नहीं होता अपने दोस्त सूरज से पूछ लिजी क्यों सूरज सच कह रहा हूँ ना अंकित ने सूरज के साथ सब कुछ शेयर किया था इन फैक्ट वो सूरज की मदद ले रहा था तुम्हें इस दल-दल से बाहर निकालने के लिए वो तुम से बहुत प्यार करता था और तुम्हारा ये दोस्त ये गुड फ्रेंड तुम्हें उस दल-दल में पूरी तरह दुबोने पर तुला हुआ था मेरी समझ में नहीं आता है कि अंकित ने तुम दोनों पर विश्वास कैसे किया एक बात का हूँ मैं सालों से जानती थी कि तुम अलग-अलग मर्दों के साथ खुंगती हो सोचा तुम्हारी फित्रत होगी क्या अच्छा क्या पुरा तुम बस ऐसी हो पर ये मैंने सपने में भी नहीं सोचा था कि तुम पैसों के लिए अपना जिसमां बेचोगी ममी प्लीज मैं पहले ही बहुत जलील हो चुकी हूँ महरबादी करके तुम मत्शूर हो जाओ मैं भी कम जलील नहीं हुई हुए बिटा एक बात याद रखना मच्चे या माबब जो कुछ भी करते है उसका असर एक दूसरे पर होता है तुमारी गलती से हाज एक मासूम के जिंदगे हमेशा हमेशा के लिए खतो होगे एक ऐसा मासूम जो तुम से बेहत प्यार करता था तुमारे बारे में सब कुछ जानते हुए तुम से बेहत प्यार करता है तुमकलती से हुआ एक एकसी रिंट था मैंने कभी किsp niche को बशाएर नहीं चाहा और अंकित के साथ ऐसा हो तुमैने कभी नहीं चाहा मैं सिर्फ अपनी जिंदगी अपने तरीके वे जीना चाहती थी मैंने कभी सपने में भी नहीं सोचा था कि ऐसा कुछ हो जाएगा अंकित पर हुए हमले में बल्देव का साथी मुकेश अभी फरार है वो एक हिस्ट्री शीटर है और पुलिस उसे ढूंड रही है दीपा सूरज और बल्देव को आईपी सी की धारा 302 के तहत हत्या के लिए और धारा 201 के तहत सुबूत मिटाने के लिए और पुलिस को गलत जानकारी देने के जर्म में गिरफतार किया गया है दीपा अपनी जिन्दगी किस तरह से जीना चाहती थी उस पर हम कोई जज्जमेंट नहीं कर सकते लेकिन इतना जरूर कह सकते हैं कि उसके लाइफस्टाइल की वज़ा से ही ये हादसा हुआ जिसमें उसका पती अंकित के सुआनी मारा गया अंकित पर हमला सोच समझ कर किया गया था मकसद भले ही गतल का नहीं था लेकिन हमला वार अंकित को सबक सिखाने आये थे और उनके हाथों एक हत्या हो गई क्या ये मौत अवाइट की जा सकती थी एक तरफ दीपा को डर था कि अगर अंकित को उसके विवसाय के बारे में पता चल गया तो उसकी शादी तूट सकती है इसलिए जब फोन पर बलदेव से जगड़ा हो रहा था तब उसने अंकित से जूट कहा और कॉलर की आइडेंटिटी को गुपत रखा दूसरी तरफ था सूरज का टारा जो जानता था कि अंकित दीपा की हरकतों से काफी हद तक डिस्टरब्ट है लेकिन उसकी मदद करने की बजाए उल्टा वो दीपा को नेने क्लाइंट्स दिलवा रहा था क्या इस तरह के जूट से पीट पीछे इस तरह की बेमानियों से कभी किसी का भला हो सकता है जवाब है बिलकुल नहीं दीपा अपने देव वैपार की सच्चाई को अपने परिवार वालों से समाद से छुपा कर रखना चाहती थी इसलिए वो एक हादसे को छुपा रही थी एक कतल को एकसिडेंट कर रूप देने की कोशिश कर रही थी लेकिन जुर्म छुपाए नहीं छुपता जितना छुपाने की कोशिश करो उतना ही ज़्यादा उभर कर सामने आ जाता है पुलिस को इस केस की शुरुवात में ही दाल में कुछ काला नजार आ गया था और उन्होंने दाल के गलने तक इसका पीछा नहीं छोड़ा इस केस को अंजाम तक ले जाया गया किसी समझदार व्यक्ती ने काया है कि अगर सच बोलो तो कुछ भी याद नहीं रखना पड़ता लेकिन एक जूट बोलने से काफी लंबे अर्से तक कई और जूट बोलने पड़ते हैं लेकिन फिर भी जूट पकड़ा ही जाता है आपसे फिर मुलाकात होगी क्राइम पिट्रोल सतर्क में एक और नए केस के साथ तब तक अपना खयाल रखें सुरक्षित रहें और याद रखें जूट बेवज़ा दलील देता है सच खुद अपना वकील होता है सही वक्त सही कदम सतर्क रहें जैहन